बहुत समय पहले एक फैमिली हुआ करती थी जिसमें जो पापा थे वो मेजिसन थे लेकिन पापा का एक सपना भी था दुनिया तक अपना मेजिक पहुचाना और एक दिन उन्होंने गिटार उठाया और चले गए फिल लोट कर कभी नहीं आए मम्मी अकेले पड़ गई और सुर्टार से हर तरह का नाता तोड़ने के बाद आम धनी का एक नया तरीका अपनाया उन्होंने जोते बनाने का काम सीखा फिर वो काम अपनी बेटी को सिखाया और बात में दमात को भी सिखाया फिर नाती पोतों को भी नहीं छोड़ा और जिस घर को मीजिक ने बरबाद किया उसे जोतों ने अबाद किया और ये जो मौतरमा है ये मेरी दादी की दादी दादी एमेलडा है और हमारी फैमली हर साल इनकी कहानी सुनाती है खास कर सदांचली दिवस में और ये उनकी छोटी बच्ची मेरी पर दादी कोको पर मैं इने अ बड़ी दादी कोको की बेटी संगीश से इतनी नफरत साइध ही कोई फैमिली करती होगी। लेकिन मैं इन जैसा बिलकुल नहीं हूँ, मुझे संगीश से बहुत ज़्यादा प्यार है। और मैं बड़ा होकर ओनेस्टो डेला क्रूस जैसा बनना चाहता हूँ। दुनिया के सबसे बड़े मुझेशन जिसके गाने के लोग दिवाने थे। पर एक दिन एक बड़ी सी बेल ने उन्हें कुचल दिया। तो ये सब मिगेल एक मुझेशन को बता रहा होता है। और वो मिगेल से कहता है कि तुम अपनी फैमली को बता दो कि मैं बड़ा होकर मुझेशन बनना चाहता हूँ। पर तभी वहाँ पर उसकी दादी आ जाती है जो उस मुझेशन को मार कर वहाँ से भगा देती है। और मिगेल से कहती है कि तुम इस सब से दूर रहो जिसके बाद वो उसे लेकर घर में आ जाती है। जहां पर सब उसे समझाते हैं पर मिगेल कहता है कि मुझे आज रात होने वाले गाने के कॉम्पिडिशन में भाग लेना है तो उसकी दादी उसे लेकर एक कमरे में आ जाती है और कहती है कि हम जब तस्वीर के साथ चड़ावा चड़ाएंगे तब ही हमारे पूरवज हमसे ब उमेस्टो डेला क्रूस की तस्वीर लगाई होती है और वो डिसाइड करता है कि मैं संधांजली दिवस में होने वाले गाने के कॉम्पिडिशन में पार्टी सपेट करूंगा जिसके लिए वो सब से छुप कर जाने लगता है पर रास्ता ना मिलने के कारण वो एक कमरे में चला जाता है जहां पर वो अपने डॉक को टेबल के नीचे छुपा देता है जब वहाँ पर बाकी के लोग आते हैं तो वो आप से मिगेल को अपने साथ काम करने के लिए कहते हैं तो उनके जाने के बाद उसके डॉक से उनके पर दादा दादी की तस्वीर गिर कर तूट जाती है और उसके हाथ में गिटार देखकर उसे लगता है कि ओमेस्टो डैला क्रूस उसके पर दादा है और ये बात हूँ सब को बताता है कि मैं भी बढ़ा होकर ओमेस्टो डैला क्रूस की तरह मिउजिसन बनना चाहता हूं जिसके बाद उसकी दादी उसका गिटार तोड़ देती है और कहती है कि तुम रिसन नहीं बनोगे तो मिगेल वहां से भाग कर लोगों की भीड में पहुँच जाता है गाना गाने के लिए पर गिटार ना होने के कारण उसे गाने का मौका नहीं मिलता इसलिए वो 37 तल में पहुच जाता है और मेस्टो डेला क्रूस का गिटार लेने के लिए जब वो खिड़की तोड़कर अंदर जाता है तो वहां पर वो गिटार होता है जिसे लेकर वो बहार आने लगता है पर वहां पर उसकी आवास से लोग आ जाते हैं जो उसे देख नहीं पाते जिससे मिगेल को भी कुछ समझ में नहीं आता और वो वहां से भागने लगता है और बहार उसे बहुत सारे आत्माय दिखती हैं जिसमें उसके परवार वाले भी सामिल होते हैं और उन्हें भी कुछ समझ में नहीं आता इसलिए वो मिगेल को लेकर मामा इमेल्डा के पास आ जाते हैं एक पुल के उपर से जिसके पीछे पीछे उसका डॉग दानते भी आ जाता है और यहीं पर हमें एक और आदमी को दिखाये जाता जो अपना भेस बदल कर पुल पार करने की कोसिस करता है पर किसी ने उसकी फोटो नहीं रखी होती इसलिए वो पुल पार नहीं कर पाता जब मिगेल को मामा इमेल्डा के पास लाया जाता है तो वो भी उसे देखकर हरान हो जाती है और ये सब उसे लेकर एक आदमी के पास आते हैं जहां पर मिगेल उन्हें बताता है कि मैं आपकी तस्वीर अपने साथ लेकर आया हूँ इसलिए आप सायद पुल नहीं पार कर पा रहे हो तो मामा इमेल्डा एक पंखुडिस से जादू करके उसे वापस भेज देती है पर वो गिटार को दुबारा छू लेता है इसलिए वो वापस से वहीं पर आ जाता है और बहाना बना कर वहां से निकल जाता है जिसका पीछा उसकी फैमली करती है तो रास्ते में उसे हैक्टर मिलता है जिससे मिगेल मदद मांगता है तो हैक्टर उसकी मदद करने को त्यार हो जाता है और उसे लेकर वहां से निकल जाता है तो उन्हें ढूनने के लिए मामा एमल्टा एक रुई परिंदे की मदद मांगती है और दूसी तरफ हैक्टर मिकेल के चेरे में पेंट लगा कर उसे भी अपने जैसा बना देता है जिससे उसे कोई भी पैचान ना सके और वो उसे अपनी फोटो भी देता है कि तुम वापस लोटते समय मेरी फोटो भी ले जाना तो ये दोनों हां से एक जगा में पहुँच ज है जिसके बाद हैक्टर मिकेल को लेकर एक आदमी के पास आ जाता है उसका गिटार लेने के लिए तो वो उसे अपना गिटार दे देता है जहां से होते हुए वो दोनों एक जगा में पहुँच जाते हैं जहां पर गाने का कॉमपेडिशन चल रहा होता है और मिकेल भी बहुत पसंद आता है और उसे ढूंते ढूंते वहां पर उसकी फैमली भी आ जाती है और ये दोनों वहां पर छुप जाते हैं तो वहां से मिगेल अकेला ही ओनेस्टो डेला क्रूस के पास चला जाता है उससे मिलने के लिए उसके घर में तो अंदर जाने के लिए उसके प जहां पर बहुत बड़ी पार्टी चल रही होती है और उनेस्टो डेला क्रूस उन लोगों के बीच में होते हैं तो मिगेल सब का ध्यान अपनी और करने के लिए वहां पर गाने गाने लगता है जिससे वो लोगों की नजर में आ जाता है तो सबके जाने के बाद वो उनेस्टो डेला क्रूस से कहता है कि मैं आपका परपोता हूँ और आप मुझे आसर बात दो कि मैं मिजिसन बन सको पर तभी वहां पर हेक्टर आ जाता है जो मिगेल से कहता है कि यह आदमी चोर है इसने मुझे मारकर मेरे सारे गाने चुरा लिये तो वहां पर Onesto Delacruz हेक्टर की फोटो को चीन कर अपने पास रख लेता है और अपने गाडो को बुलाकर उन दोनों को वहां से एक गड़े में फेक देता है जहां पर उसे पता चलता है कि हैक्टर ही उसके पर दादा है जिसके गाने चुराकर ओमेस्टो डेला क्रूस नहीं तना नाम कमाया पर तभी उसे ढूनते हुए वहां पर रुई परिंदा आ जाता है अमेलडा को लेकर जो उन दोनों को बचाकर अपनी बागी की फैमली के पा जाता है कि हैक्टर हमसे मिलने इसलिए नहीं आप आए क्योंकि उमेस्टो डेला क्रूस ने उन्हें जहर देकर मार दिया होता है तो यह सब डिसाइड करते हैं कि हम हैक्टर की फोटो लेने के लिए उमेस्टो डेला क्रूस के पास जाएंगे जब यह उसके पास पहुशते है तो वहाँ पर वो इन्हें देख कर हैरान हो जाता है और उसके जेब में हेक्टर की फोटो होती है जिसे लेने के लिए ये सब उसके पीछे भागते हैं और उनके गाडों के रोकने में ये उन्हें हराक कर अलेस्टो डैना क्रूस के जेब से हेक्टर की फोटो निकाल लेते पर तभी वो सब लोगों के बीच में पहुँच जाती है। जब उसे गाट पकड़ने के लिए आते हैं तो वो गाना गाते हुए वहाँ से उस तस्वीर को लेकर मिगेल के पास पहुँच जाते हैं। जब वो उसे अस्रिवात दे रहे होते हैं तभी वहाँ पर ओमेस्टो ड डेला कुरूस की तरफ कर देती हैं और वो बातो ही बातों में अपने सारे राज खोल देता है कि उसने कैसे ही हैक्टर को मारकर उसके सारे गाने चुरा लिए होते हैं और वो मिगेल को भी उस बिल्डिंग से नीचे फेक देता है पर वहाँ पर वो रुही परिंदा कर गेल को बचा लेता है जिससे लोगों को भी पता चल जाता है कि ओमेस्टो डेला क्रूस एक नंबर का जोटा है तो वहाँ पर हुई परिंदा आकर हैक्टर को वहाँ से उड़ा कर ले जाता है तो उसकी फैमली उसे आश्रिवात देती है कि तुम आपस से अपने घर में जहां से होते हुए वो अपने घर में आ जाता है कोको दादी के पास जब उसकी बाकी की फैमली उसे रोकनी की कोशिश करती है तो वो आखरी बार कोको दादी के लिए गाना गाता है जिसे सुनने के बाद उसे याद आ जाता है कि उसके पापा ये गाना उसे बच्पन में स इसे जोडने के बाद उस फोटो को भी बागी की फोटो के साथ रख दिया जाता है और एक साल बाद हमें दिखाये जाता है कि कोको दादी भी अब नहीं रही और मरने के बाद ही सही वो अपने पापा से मिल पाई और यहाँ पर हमें दिखाये जाता है कि संदंजली दिवस मे मिगेल वहाँ पर अपने दादा की तरह ही गाना गारा होता है और वहाँ पर उसकी फैमली भी आई होती है उसका गाना सुनने के लिए और ये मूवी यहीं पर खतम हो जाती है अगर आपको मूवी अच्छी लगी है तो मूवी को लाइक करना सस्क्राइब करना और सेर करना ना भूले और हम मिलते एक नई मूवी के साथ अगली बार एक बैतर एक्स्प्लिनेशन के साथ गुड़बाए